Hello students, आज हम Kramer Roll के हैज से linear equations in two variables को solve करना सीखेंगे. देखें कैसे हैं? सबसे पहले आप D निकाल होगे. D के लिए X और Y के coefficients को एक determinant के अंदर डाल दीजी. फिर उसके बाद D1 निकालेंगे और उसके बाद D2 निकालेंगे. D1 के लिए क्या करोगे? फिर्स्ट कॉलम में आप 410 रखो. और D2 के लिए सेकेंड कॉलम में 410 रखो. अब कोशन ये उठता है, यहाँ पर क्या रहेगा? यहाँ पर जो D के elements है, वो ही आ जाएंगे. ऐसे यहाँ पर 2,4 रहेगा. इतना करने के बाद क्या करने आपको? देखो. इसे solve करेंगे. D क्या होगा? 3,2 रखो 6 minus 4,1 रखो 4. तो value of D क्या ही? 2 आ गई. ऐसे ही D1 निकालेंगे. 4,3 रखो 12 minus 10,1 रखो 10. तो कितना आ गया? 2 आ गया. D2 रखो निकालते हैं. 2,10 रखो 20 minus 4,4 रखो 16. यह आपका 4 आ गया. ठीक है? अब देखो X निकालने के लिए formula होता है. D1 upon D and Y के लिए D2 upon D तो D1 कितना है? D1 2 है. और D 2 है. Cancel करेंगे तो आएगा 1. ऐसे ही D2 आपका है 4 और D आपका है 2. Cancel करेंगे तो आएगा 2. Hence X X is equal to 1 and Y equal to 2. यह आपका answer आगया. अब इसको verify भी कर सकते हो. First equation में डाल के. Second में डाल सकते हो. No problem. 2X plus Y is equal to 4. 2 into X के आया? 1 आया. Y के आया? 2 आया. अब देख सकते हो 2 plus 2 आपका 4 आगया. तो सकते हो. Thank you with you.